Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary, welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मुझे रोक सको तो रोक लो, वहाँ जा सको तो चले जाओ, खाना बना सको तो बना दो, उससे बात कर सको तो कर लो। आइए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बनाने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। ऐसे सेंटेंसेस को english में बनाने का रूल बहुत ही सिंपल होता है, क्योंकि ऐसे सेंटेंसेस बनाते वक्त हम मोस्टली वन ऑन वन बात करते हैं, मतलब हम जिसके बारे में बात करते हैं उससे हम डायरेक्टली बात करते हैं। इसके रूल में स्टार्टिंग होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से, उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है और लास्ट में इफ़ यू कैन आता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मुझे रोक सको तो रोक लो, या अगर मुझे रोक सको तो रोक लो। Stop me if you can, stop me if you can. इस सेंटेंस में देखिए रूल के अकॉर्डिंग हमने स्टार्टिंग की है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से, जो कि इस सेंटेंस में है स्टॉप। उसके बाद मी आया है, मी इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है और एंड में इफ़ यू कैन आया है और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया है। वहाँ अकेले जा सको तो चले जाओ। Go there alone if you can, go there alone if you can. खाना बना सको तो बना लो, cook food if you can, या फिर आप इसको simply cook if you can भी बोल सकते हो। उससे बात कर सको तो कर लो, talk to him if you can, talk to him if you can. उसे मना सको तो मना लो, convince her if you can, convince her if you can. उसे चुप करा सको तो करा दो, shut him up if you can, shut him up if you can. मेरा ये काम कर सको तो कर दो please, do this work for me if you can please, do this work for me if you can please. उसे घर छोड़ सको तो छोड़ दो, drop her home if you can, drop her home if you can. अब एक सेंटेंस आपके लिए, उससे पूछ सको तो पूछ लो। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।